स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से हमारे डिव चैनल सिविल गुरुजी में मैं कॉर्परेट ट्रेनर फज्दूर हैमान आज हम बात करने वाले हैं कि हाउ टू कैल्कुलेट सैंड एग्रिगेट एड साइट जिसी कि आप लोग देख सकते हैं आपकी स्क्रीन के उपर कि एक जो हाइवा है जो नॉर्मली जो हाइवा आते है साइट पर उनके मैंने अलग-अलग डैमेंशन लिखे हुए है इसमें आप देख सकते होगे कि जो अपर पोर्शन है उसको मैंने L1 लिया हुआ है और जो लोवर पोर्शन है उसे हमेरे L2 लिया हुआ है और दोनों की डैमेंशन अलग है क्योंकि जो डंपर आते है हमारा उसको जो अपर पोर्शन होता है वो बड़ा होता है हमारे अकॉर्डिन टो हमारे लोवर पोर्शन के तो जो हमारा L1 है वो है हमारा 5.6 मीटर और जो हमारा L2 है वो है हमारा 4.6 मीटर और जो हमारी breath है वो है 1.5 मीटर और जो हमारी height है वो है 1.7 मीटर तो इस number में कितिनी sand और aggregate आएगी यह हमें calculate करना है उसका जो formula है वो कुछ इस तरह है कि volume of number जो है हम निकालते हैं कि L1 प्लस L2 divided by 2 जो हमारा L1 है जो हमारा upper portion है उसे हम plus करेंगे हमारे lower portion के साथ जो हमारा L2 है और उसे हम divide कर देंगे 2 से यह क्या हो गया यह हमने average निकाल लिया है क्योंकि एक जो portion है वो बड़ा है और जो दूसरा portion है वो छोटा है इसलिए हम लोग average निकाल रहे हैं आपर एक length का अब हम करेंगे इसको into breadth into height अब इसके बाद जो हमने dimension लिखे थे L1 और L2 के हम उसे put करेंगे वो है हमारा 5.6 plus 4.6 divided by 2 into 1.5 into 1.7 तो जो हमारा answer निकल के आया है वो है 13.005 cubic meter तो अब जो हमारा answer आया है वो आया है cubic meter में इसे हमें convert करना है cubic feet में क्योंकि जो हम order करते हैं हम लोग sand या aggregate वो होता है हमारा cubic feet में वो आता है हमारा cubic feet में तो इसे हमें convert करना होगा तो हमारा जो conversion factor है वो है 35.31 cubic meter से cubic feet में करने के लिए तो उसे हम into कर देंगे 13.005 से और हमारा answer फिर निकल के आएगा वो आएगा 459.20 cubic feet तो इस तरह से हम आसानी से हमारे जो sand और aggregate है उसकी quantity निकाल सकते हैं side पर तो मैं आपको और एक बात यह बता दू कि आप जो यह dimensions लेंगे यह आप trolley के inner to inner distance में लेंगे outer to outer नहीं inner to inner distance में आपको इसे calculate करना है measure करना है उसके बाद इन values को जैसे कि आपको जो भी dumper होगा उसकी आप inner to inner calculate करोगे उसमें यह formula लगाओगे और आप quantity आसानी से निकाल पाओगे आपकी sand aggregate की तो चलिए दूसरी condition देखते हैं इसमें भी उसी तरह से है लेकिन थोड़ा सा इसका dimension बदला हुआ है हमारा यह जो हाइवा है इसका थोड़ा सा dimension बदला हुआ है जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें जो हमारा L1 है वो है 6 मीटर और जो हमारा L2 है वो है 5.5 मीटर अब जो हमारा breath बनी वी है वो है 1.7 मीटर की और जो हमारी height है वो है 2 मीटर तो इसका जो formula बनेगा volume of dumper का वो भी पूरी तरह same होगा हमारे previous formula की ही तरह तो इसमें भी आप उसी तरह से L1 को put करोगे plus करोगे L2 से divide करोगे 2 से और into गर दोगे breath into height से तो इसमें भी हमारा answer ऐसी निकल के आएगा उसे भी आप उसी तरह से convert करोगे जैसे आपने पिछले वाले को किया था cubic meter से उसे cubic feet में हमारे conversion factor के साथ जो है 35.31 तो इसका जो answer निकल के आया है वो है 690.31 cubic feet तो इसी तरह से side के उपर जो tractor आता है वो पूरी तरह square होता है तो उसमें किसी भी तरह का ऐसा formula लगानी की जरुवत नहीं है आप उसमें आसानी से उसकी length एक ही होती है एक ही dimension होती है length की तो length into breadth into height उसमें आप कर दोगे तो उसका आसानी से answer निकल जाएगा तो अगर ऐसी condition आती है side के उपर जिसमें dimension हमारे हाइवा के कुछ इस तरह होते है कब आप ये formula लगाएगे तो मैं उमीद करता हूँ कि आप सबको समझ में आया होगा कि कैसी निकाली जाती है side के उपर quantity हमारे sand और aggregate की तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please like और subscribe कीजिए और ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए और भी लाते रहेगे technical videos तो तब तक के लिए thank you and goodbye आप भी civil industry के बन सकते हैं expert engineer civil guru जी के साथ civil engineers training institute अब पहुँच चुका है आपके अपने शहर भोपाल दिल्ली, लखनव और नागपूर में भी एक खास offer के साथ pay कीजिए 60% face after your placement अभी call कर ये 91100 1234 पर seats limited है जल्दी कीजिए